टाइगर श्रॉफ और दिशा पतानी का हो चुका है ब्रेक अप और इनके बीच भी कड़ी टक कर देखने को मिल रही है जी हाँ टाइगर और दिशा के रास्ते अलग हो गए हैं तो दोनों अपनी प्रोफेशनल लाइफ में भी बिजी हैं दिशा सल्मान खान के फिल्म भारत में काम कर रही है तो वहीं स्टूट आफ दियर टू में काम कर रहे हैं हमारे टाइगर श्रॉफ और स्टूट आफ दियर टू के बाद टाइगर श्रॉफ बागी थी के काम में जुट जाएंगे लेकिन अब इस फिल्म से जुड़ी को और खबर सामने आ रही है जो शायद आपको शौक कर देगी आपको याद होगा कि बागी में टाइगर शौफ के साथ श्रदा कपूर ने रोमैंस किया था तो वहीं बागी 2 में दिशा पतानी टाइगर से इश्क फरमाते हुए नजर आई थी लेकिन अब खबर है कि टाइगर शौफ से ब्रेक अप के बावजूद बागी 3 में रोल पाने के लिए दिशा पतानी 80 चोटी का जोर लगा रही है लेकिन अब लग रहा है कि दिशा पतानी को मेकर्स बिलकुल भी नहीं सुनने वाले क्योंकि खबरे हैं बागी 3 से दिशा पतानी का पता कड़ गया है मेकर्स ने फिल्म में नए चेहरे को लेने की तयारी शुरू कर दी है यानि कि बागी 3 में नई हिरोईन की एंट्री हो सकती है जिसके साथ टाइगर शुरॉफ रूमैंस करते नजर आएंगे क्योंकि बागी और बागी 2 में नई हिरोईन थी और मेकर्स का मानना है कि इस बार भी फिल्म में कोई नई हिरोईन कास्ट होनी चाहिए कहा तो ये भी जा रहा है कि बागी 3 में कृति से नौन ने अपनी दिल्चा स्पीद दिखाई है लेकिन सवाल यही है कि टाइगर शुरॉफ से ब्रेक अप के चलते दिशा पतानी का पत्ता इस फिल्म से साफ तो नहीं हुआ खैर जो भी हो सच तो सामने आ ही जाएगा बॉलिवूट की तमाम खबरों के लिए देखते रही है हमारे चैनल को और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी जी हां टाइगर और दिशा के रासते है अलग हो गये हैं तो दोनों अपनी प्रोफेशनल लाइफ में भी बिजी हैं दिशा स्लमान खान के फिल्म भारत में काम कर रही है तो वहीं सुड़न्ट आफ दियर टू में काम कर रहे है हमारे टाइगर शुरॉफ और Student of the Year 2 के बाद Tiger Shroff बागी 3 के काम में जुट जाएंगे लेकिन अब इस फिल्म से जुड़ी कोई खबर सामने आ रही है जो शायद आपको शौक कर देगी आपको याद होगा कि बागी में Tiger Shroff के साथ श्रदा कपूर ने रोमैस किया था तो वहीं बागी 2 में दिशा पतानी Tiger से इश्क फरमाते हुए नजर आई थी लेकिन अब खबर है कि Tiger Shroff से ब्रेकप के बावजूद बागी 3 में रोल पाने के लिए दिशा पतानी 80 चोटी का जोर लगा रही है लेकिन अब लग रहा है कि दिशा पतानी को मेकर्स बिलकुल भी नहीं सुनने वाले क्योंकि खबरे हैं बागी 3 से दिशा पतानी का पता कड़ गया है मेकर्स ने फिल्म में नई चेहरे को लेने की तैयारी शुरू कर दी है यानि कि बागी 3 में नई हिरोईन की एंट्री हो सकती है जिसके साथ टाइगर शुरॉफ रोमैंस करते नजर आएंगे क्योंकि बागी और बागी 2 में नई हिरोईन थी और मेकर्स का मानना है कि इस बार भी फिल्म में कोई नई हिरोईन कास्ट होनी चाहिए कहा तो ये भी जा रहा है कि बागी 3 में कृति सेनौन ने अपनी दिल्चा स्पीद दिखाई है लेकिन सवाल यही है कि टाइगर श्रॉफ से ब्रेक अप के चलते दिशा पतानी का पत्ता इस फिल्म से साफ तो नहीं हुआ खेर जो भी हो सच तो सामने आही जाएगा मॉलिवूड की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हमारे चैनल को और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी है